नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मध्य प्रदेश के Current Affairs में। मैं हूं नीलेश और आप सभी का exam guruji के डेली Current Affairs में स्वागत करता हूं। और हमारी जो शुरुआत हो रही है इस बार के Current Affairs की एक अगस्त से हो रही है। बीच में अभी एग्जाम थे और भी चीज़ें थी जिसकी वजह से बीच में रुके हुए थे, लेकिन इसको लेकर के परेशान नहीं होना। जून और जुलाई के Current Affairs जो आपके रहेंगे वो आपको सभी के कंप्लीट करा दिए जाएंगे। जून का Current Affairs और जुलाई दोनों का एक साथ हम एक Current Affair बनाएंगे जिसमें दो महीने का आपका पूरा हो जाएगा। तो ज़्यादा समय न लेते हुए शुरुआत करते हैं हमेशा की तरह एक अच्छे विचारों के साथ। तो जो हमारा आज का विचार है वो ये है कि न ही सुप्त से सिंहस्य प्रविशंति मुखे मृगा, मतलब सोए हुए शेर के मुंह में हिरण स्वयं नहीं आता, उसके लिए उस हिरण शेर को क्या करना होता है, परिश्रम करना होता है। तो ये बात कि जो हमारा आज का एक कोट है ये इस, इसकी शुरुआत इसलिए इसका रखा गया है क्योंकि आप सभी लोग जो सोए हुए हैं और शेर हैं स्वयं में, तो जो परीक्षा है या जो सफलता है वो आपके मुंह में स्वयं नहीं आएगी, उसके लिए आपको परिश्रम करना पड़ेगा और जगना होगा। ठीक है, क्योंकि परीक्षा इस हिरण की तरह तेज है, चालाक है और आपसे बचने का प्रयास करेगी, लेकिन आपको शेर बनना होगा और आगे जा कर के सफलता लेनी होगी। चाहे आप कितने भी राजा हैं, कितने भी बड़े बलशाली हैं, लेकिन आपको मेहनत तो देखिए करनी पड़ेगी और स्वयं से ही करनी पड़ेगी। तो हमारे जो शेर हैं उन सभी के लिए हमारा आग्रह है कि आप सभी जग जाइए, समय बहुत कम है। सारा जो ये अगले महीने हैं, तीन महीने त्योहारों के महीने हैं, त्योहारों के महीने के ठीक खत्म होने के बाद आप सभी का पर्व शुरू हो जाएगा, यानी नवंबर में जैसे ही आप दिवाली मना के फुर्सत होंगे उसके बाद आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और फिर उसके बाद नया साल आपका शुरू हो जाएगा, यानी जनवरी में आपके पेपर हो जाएंगे लास्ट जनवरी तक में। तो सोने की ज़रूरत नहीं है, जाग जाइए और शुरुआत करते हैं आज के पहले Current Affairs की। तो हाल ही में क्या हुआ है कि जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा और सुरक्षा बीमा योजना है, इसको लेकर के मध्य प्रदेश की जो भी कैबिनेट की बैठक हुई थी वहाँ पर घोषणा की गई है कि ये लाभ दिए जाएंगे। तो ये किसको दिए जाएंगे? ये किसी और को नहीं दिए जाएंगे, जो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हैं उनके लिए योजना चालू करी गई है। और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना में क्या है कि अठारह से जो पचास वर्ष के आयु वर्ग के लोग होते हैं, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, मिगिन, मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता या जो सहायिकाएँ होती हैं, उनको चार सौ छत्तीस रुपये प्रति माह कि उसकी राशि जो होगी, प्रीमियम होगी, वो भुगतान करनी पड़ेगी। ठीक है, और उसके बाद यदि उनकी कोई दुर्घटना होती है तो उसमें उनको दो लाख रुपए का जीवन जोखिम कवर दिया जाता है। साथ ही में प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना में क्या होता है, अठारह से उनसठ वर्ष की आयु के जो सहायिकाएँ होती हैं उनको बीस रुपये प्रति हितग्राही वार्षिक प्रीमियम का भुगतान किया जाएगा और दो लाख रुपए का इसमें कंपनसेशन दिया जाता है और अपंग होने पे एक लाख रुपए दिए जाते हैं। इसमें ऐसा रहता है कि जो साठ प्रतिशत राशि होती है वो भारत सरकार के द्वारा दी जाती है, जो चालीस प्रतिशत राशि होती है वो राज्य सरकार के द्वारा दी जाती है। यानी दोनों लोग सम्मिलित होकर के इस राशि का भुगतान करेंगे, यानी चार सौ छत्तीस का और बीस रुपये का।
लेकिन आप सभी को ध्यान में रखना है कि ये जो पेपर होते हैं हमारे, उसमें जो भी योजनाएं, ऐसी योजनाएं होती हैं, उनसे आपसे कई प्रकार के प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। एक प्रश्न आपका यहाँ पे ये बन सकता है कि जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना है या सुरक्षा बीमा योजना है, वह किसके लिए कवर करने को कही गई हो सकता है अलग विभागों में भी कवर की जा रही हो। तो इसमें आपसे पूछा जा सकता है कि जीवन ज्योति बीमा योजना और जो सुरक्षा बीमा योजना, इनमें आपको देखेंगे तो आपको एज का डिफरेंस मिलेगा और जो हिताग्रही राशि है उसका डिफरेंस मिलेगा। ठीक है, जोखिम कवर तो दो लाख रुपए दोनों में, इसमें अपंग होने पे एक लाख रुपए मिलते हैं। तो यहाँ पे तीन प्रश्न आपके ये बन सकते हैं, लेकिन कई बार एक कंफ्यूजन भी रहता है। ठीक है, तो एज को लेकर के आपको कंफ्यूजन नहीं रखना है। ये इसमें जो रखा गया राज्य सरकार की तरफ से उनसठ रखा गया है, बीस रुपए की राशि रहेगी, दो दो लाख रुपए दोनों में मिलते हैं। केंद्र सरकार की योजना है ये हमें मालूम है, लेकिन ये जब इसमें राज्य सरकार इस योजना को लेगी तो फोर्टी परसेंट की जो उसकी राशि है वो राज्य सरकार के द्वारा दी जाएगी। अब ये योजना आएगी किसके अंतर्गत, यहाँ पे शासन में जो लागू की जा रही है ये महिला एवं बाल विकास, क्योंकि जो हमारी आंगनबाड़ियाँ चलती है वो महिला एवं बाल विकास के अंतर्गत आती हैं। तो वर्तमान में इसकी मंत्री कौन है, तो सुश्री निर्मला भूरिया हैं। आगे की तरफ बढ़ेंगे, बात करेंगे अगले प्रश्न की। तो हाल ही में क्या हुआ, एक प्रचार रथ चलाया गया है और ये किस विभाग के द्वारा चलाया गया है, तो ये चलाया गया है लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग के द्वारा। क्यों, इसमें यंत्र लगा हुआ है इस कारण से नहीं, इसमें स्वास्थ्य का संबंध भी है इसलिए चलाया गया है। अभी क्या है कि जो ग्रामीण अंचल है वहाँ पर बहुत सारे ऐसे वायरस हैं या बीमारियाँ हैं जो कि बरसात के समय में जब विशेषकर मौसम जब परिवर्तन होता है तो उसमें कई बीमारियाँ बहुत तेज़ी से फैलती हैं। लेकिन बरसात के समय में ऐसी बहुत सी बीमारियां हैं जो प्रदूषित जल के कारण फैलती हैं। उनमें से आपका डायरिया हो जाता है, उल्टी बुखार की बीमारियां जो सामान्यतः बरसात के समय में देखने को आपको मिलती हैं। और साथ ही में उसके लिए क्या किया जा रहा है, तो ये एक अवेयरनेस प्रोग्राम है। तो ये प्रचार रथ एक वैन है, ये चलाई जा रही जो लोगों को इससे अवेयर कर रही है कि आपको यदि आप दूषित जल पीते हैं तो आपको ये ऐसी बीमारियां हो सकती हैं, इसलिए आपको क्या करना चाहिए, उबाल कर पानी पीना चाहिए। और जो पेयजल स्रोत है उसमें जर्मिक्स डालकर क्या क्लोरी इसको क्लोरिनेशन करना चाहिए। और साथ ही में एच टू एस वाइल्स के माध्यम से प्रत्येक घर की जो पानी की गुणवत्ता है उसका परीक्षण किया जा रहा है। तो आपसे कभी भी पूछा जाए प्रचार रथ का, तो इसको ध्यान में रखना है कि ये एक प्रकार का अवेयरनेस प्रोग्राम था जो ग्रामीण अंचलों में चलाया गया था और किससे संबंधित था, पेट संबंधित जो बीमारियां होती हैं दूषित जल के कारण, उससे बचाने के लिए चलाया गया था। वर्तमान में लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी मंत्री कौन है, तो श्रीमती संपत, संपतिया उइके हैं। आगे की तरफ बढ़ेंगे, बात करेंगे अगले प्रश्न की। तो मध्य प्रदेश को क्या हुआ है कि अंगदान प्रत्यारोपण के क्षेत्र में एक विशेष पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की गई है। तो वो विशेष पुरस्कार कौन सा है, तो मध्य प्रदेश एक उभरते राज्य के रूप में जो एक कैटेगरी बनाई गई है केंद्र शासित प्रदेश और प्रदेशों की, तो उसमें मध्य प्रदेश को उभरते राज्य के रूप में ये सम्मान दिया जा रहा है।
और ये दिया किस दिन जाएगा? ये दिया जाएगा भारतीय अंगदान दिवस के दिन। ये और ये किस दिन मनाया जाता है? ये 3 अगस्त 2024 को मनाया जाता है। तो ये प्रश्न आपको यहाँ से एक तैयार हो जाता है। आने वाले समय में परीक्षाओं में पूछा जा सकता है कि अंगदान दिवस कब मनाया जाता है। तो ये प्रत्येक वर्ष की तीन अगस्त के, तीन अगस्त को भारतीय अंगदान दिवस मनाया जाता है। इस क्षेत्र में मध्य प्रदेश में काफ़ी अच्छा कार्य किए जा रहे हैं, विशेषकर इंदौर और जो मेट्रो सिटीज़ है वहाँ पे ग्रीन कॉरिडोर बनाए जाते हैं। जो हमारे ट्रांसप्लांट वगैरह होते हैं, लीवर ट्रांसप्लांट होता है, हार्ट ट्रांसप्लांट होता है, कई बार आंखें दान की जाती हैं। बहुत सारे जो अंग होते हैं, जो मृत व्यक्ति होती हैं, दूसरों को बचाने के लिए अंगदान किए जाते हैं। सरकार इसके लिए अवेयरनेस प्रोग्राम लगा चला रही है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हमें ऐसा लगता है कि हम हम लोग की एक तो भावनाएं जुड़ी होती हैं उनके साथ, किसी भी व्यक्ति के साथ, तो हम नहीं चाहते कि उनका उनके साथ कोई काट पीट की जाए, लेकिन आप उसके ऊपर उठ करके जब सोचेंगे तो किसी एक व्यक्ति को वो जीवन दे के जाती है। तो इन्हीं सब चीज़ों के कारण क्या होता है कि इसके लिए अवेयरनेस प्रोग्राम चलाया जा रहा है कि आप चाहें तो अपना अपना अंगदान करके किसी दूसरे व्यक्ति को एक जीवन भी दे सकते हैं, यानी आप जाते हुए भी किसी को पुण्य का आप लाभ कमा सकते हैं, पुण्य कमा सकते हैं। तो इन्हीं उद्देश्यों के साथ मध्य प्रदेश की सरकार एक अच्छा कार्य कर रही है। तो हमारे वर्तमान में केंद्रीय स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्री कौन है? तो जेपी नड्डा हैं, जो मध्य प्रदेश को इस उत्कृष्ट कार्य के लिए क्या करने वाले, सम्मानित करने वाले हैं। भारत में जो भारतीय अंगदान दिवस है, ये 2010 से शुरुआत की गई थी इसके मनाने की, 3 अगस्त को मनाया जाता है और इस वर्ष जो मनाया जाएगा वो 14वां अंगदान दिवस मनाया जाएगा, जिसमें मध्य प्रदेश को सम्मानित किया जाएगा। वर्तमान में मध्य प्रदेश के जो उप मुख्यमंत्री हैं श्री राजेंद्र शुक्ला, ये स्वास्थ्य मंत्री भी हैं, स्वास्थ्य शिक्षा मंत्री भी हैं, दोनों मंत्रालयों को एक कर दिया गया है। Second hockey Indian junior west zone national championship 2024 में मध्य प्रदेश ने अभी हाल ही में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो इसमें मध्य प्रदेश ने प्रथम स्थान प्राप्त किया। महाराष्ट्र को हरा करके मध्य प्रदेश में पूरे गेम में यदि आप बात करो तो 1-4 से विजयी रहा है और लगातार सभी मैच जीत करके मध्य प्रदेश फर्स्ट पोजीशन में रहा है। और इसका जो आयोजन किया गया था इस चैंपियनशिप का, राजनांदगांव छत्तीसगढ़ में किया गया था और इसमें मध्य प्रदेश विजेता के रूप में रहा है। लेकिन बात करी जाए खेल एवं युवा कल्याण मंत्री की, बहुत समय तक हमें सिंधिया जी का नाम याद था, लेकिन अब वर्तमान में श्री विश्वास कैलाश सारंग है, जो कि पिछले स्वास्थ्य मंत्री रहे हैं। बढ़ते हम आगे की तरफ। अगला प्रश्न हमारा, हाल ही में मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय हिंदी विज्ञान सम्मेलन 2024 का आयोजन किया जा रहा है। ये कहाँ किया जा रहा है? बात यहाँ पर राष्ट्रीय हिंदी सम्मेलन की नहीं हो रही, इसके साथ विज्ञान जुड़ा हुआ है, इस बात को ध्यान में रखना है। जल्दबाजी में विज्ञान भूल करके राष्ट्रीय हिंदी सम्मेलन नहीं देख लेना है। तो ये जो किया जा रहा है ये भोपाल में आयोजित किया जा रहा है और भोपाल में इसका जो आयोजन किया जा रहा है वो जो सी एस I R का प्रगत विभाग है इसके द्वारा मध्य प्रदेश में हो रहा है, तो मध्य प्रदेश के विभाग भी सम्मिलित होंगे। तो इसमें भोपाल का जो विज्ञान भारती है मध्य प्रांत, मध्य प्रदेश का विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्रालय भी रहेगा, भोज मुक्त विश्वविद्यालय अटल बिहारी वाजपेयी, क्योंकि हिंदी सम्मेलन है तो हिंदी विश्वविद्यालय भी हमारा रहेगा। ये सभी लोग मिल करके भोपाल में इसका आयोजन हो रहा है। दो दिवसीय कार्यक्रम है, 30 और 31 तारीख को ये होना है।
और इसकी शुरुआत मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा की गई है भोपाल में। आगे की तरफ बढ़ेंगे तो अब अगला प्रश्न, अगला प्रश्न किसके लिए है, वो आप सभी के लिए, जिसका उत्तर आप सभी को नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। Current Affairs में राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय के भी ऐड करने हैं या नहीं करने हैं, इसका आप मेरे को कम, जो कमेंट बॉक्स है वहाँ पर जवाब जरूर दे देंगे या exam guruji के नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो दिव्य वनवासी रामलोक का निर्माण कहाँ किया जाएगा? ओंकारेश्वर में, ओरछा में, चित्रकूट में या सागर में? इसका राइट आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में नीचे देना है। जिसका आंसर राइट होगा exam guruji की तरफ से उसको हट दिया जाएगा। और साथ ही साथ आप सभी को जानकारी देना चाहेंगे कि exam guruji का एक मेंटरशिप प्रोग्राम चल रहा है, जिसमें आपको प्री, मेंस और इंटरव्यू इन सभी की तैयारी प्रॉपर कराई जाएगी। इसमें आपको मेंस के टेस्ट 60 के लगभग मेंस के टेस्ट देने को मिलेंगे, जिनकी कॉपियां चेक की जाएंगी। 80 प्लस आपको प्री के टेस्ट देने को मिलेंगे। ये सब कुछ, कुछ आपको इसके अंतर्गत तो रहेगा ही सही, साथ में आपको वन टू वन मेंटरशिप भी मिलेगी, यानी आपकी कॉपियों का मूल्यांकन करने के बाद आपको बाकायदे इसका फीडबैक भी जो आपके मेंटर होंगे उनके द्वारा दिया जाएगा। साथ ही में आपको एक क्वेश्चन बैंक दिया जाएगा यूनिट वाइज, जिसकी आप प्रैक्टिस लगातार करेंगे मेंस की। यूनिट वाइज मेंस के क्वेश्चन बैंक भी दिए जाएंगे और ये सब कुछ मिलेगा। साथ ही में Current Affairs आपको मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन इन सब के साथ साथ आपको 2999 के जो exam guruji के अपडेटेड नोट्स तैयार हो रहे हैं वो भी आपको इसके साथ दिए जाएंगे। और ये सब कुछ आपको 4995 में वर्तमान में दिया जा रहा है, जो कि 10 अगस्त तक के लिए ऑफर चल रहा है। तो जिन्हें भी ज्वाइन करना है exam guruji के इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं। यदि मोटी-मोटी बात करी जाए तो ये लगभग 300 रुपये आपका मंथली पड़ रहा है। 15 महीने ने डेढ़ वर्ष तक आपको प्री मेंस इंटरव्यू पूरी आपकी तैयारी कराई जाएगी। मेंटरशिप प्रोग्राम है तो आपको इसमें साथ ही साथ क्या रहेगा, हम आपका फॉलोअप भी देखेंगे, आपको जो भी सुधार करने हैं वो भी करेंगे। इसमें बहुत सारे वीडियो लेक्चर्स होंगे जिसमें आपको बाकायदे गाइड किया जाएगा। ज़्यादा जानकारी exam guruji के नंबर पे आपको मिल सकती है। हमारी और आपकी मुलाकात अगले करंट अफेयर में होगी, लेकिन आप सभी को एक इसका आंसर देना नहीं भूलना है। साथ ही में राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय के करंट अफेयर रखने हैं, इसके बारे में भी आपको हमें कमेंट करके जरूर बताना है। हमारी और आपकी मुलाकात फिर होती है, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। सो रहे हैं तो फिर जाग जाएं। जय हिंद।